Hello students, welcome to Shiv Shankar biology. Shiv Shankar biology में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। तो स्टूडेंट्स, आप लोग का चल रहा था BCECE plus NEET exam 2021 के लिए Important Question आयनिक साम्य टॉपिक का। आज आपका दूसरा क्लास है, वीडियो पूरा देखिएगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो यहाँ पे आपका पहला क्वेश्चन कहता है, वैद्युत अपघट्य के विलयन का रंग निर्भर करता है। ऑप्शन ए ऋणायन की प्रकृति पर, ऑप्शन बी धनायन की प्रकृति पर, और ऑप्शन सी दोनों आयनों की प्रकृति पर, और ऑप्शन डी विलायक की प्रकृति पर। तो वैद्युत अपघटन के विलयन का जो रंग निर्भर करता है वो ऋणायन और धनायन दोनों की प्रकृति पर निर्भर करता है, इसलिए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, आयनन निर्भर करता है। ऑप्शन ए दाब पर, ऑप्शन बी दिया है आयतन पर, ऑप्शन सी तनुता पर, और ऑप्शन डी दिया है इनमें से कोई नहीं। तो आयनन निर्भर जो करता है वो तनुता पर निर्भर करता है, इसलिए यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन लुईस अम्ल नहीं है। ऑप्शन ए दिया है C O, option B S I C L four, और ऑप्शन सी में दिया एस ओ थ्री, और ऑप्शन डी में दिया है Z N ion two plus. तो देखिएगा निम्न में से जो पूछता है कि कौन लुईस अम्ल नहीं है, तो लुईस अम्ल जो नहीं है वो आपका है सी ओ। तो राइट आंसर यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद अगला क्वेश्चन, निम्न साम्य अभिक्रिया को देखकर सही कथन का चयन करिए। यहाँ पे अभिक्रिया दिया गया है और ऑप्शन, ऑप्शन ए में दिया है कि H C L O four और एच टू ओ का संयुग्मिक अम्ल है। ऑप्शन बी में H three O plus H two O का संयुग्मिक क्षार है, और ऑप्शन सी में एच टू ओ और एच थ्री ओ प्लस यानी धनायन का संयुग्मित अम्ल है। उसके बाद ऑप्शन डी में दिया है सी एल ओ फोर और एच सी एल ओ फोर का संयुग्मित क्षार है। तो राइट आंसर यही हो जाता है आपका option number D, C L O ऋणायन फोर और एच सी एल ओ फोर का संयुग्मित क्षार है। उसके बाद अगला है F E C L three का विलयन जल में अम्ल की तरह कार्य करता है, इसका कारण है। Option A F E three ion का जल अपघटन, ऑप्शन सी अम्लीय अशुद्धि, और ऑप्शन सी अपघटन, और ऑप्शन डी आयनन। तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाता है F E three ion plus और जल का अपघटन। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, एक सफ़ेद पदार्थ जिसके विलयन की प्रकृति क्षारीय है वह है। Option A N A N O three, option B N H four C L, और option C N A two C O three, और option D F E two O three. तो सफ़ेद पदार्थ जिसके विलयन की प्रकृति क्षारीय है वो है आपका एन ए एन ओ थ्री। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद है कि निम्नलिखित में से कौन सा ब्रांस्टेड अम्ल और ब्रांस्टेड क्षार दोनों की भांति कार्य कर सकता है।
तो ऑप्शन ए सी एल ऋणायन, ऑप्शन बी एच सी ओ ऋणायन three, option C H three O धनायन और ऑप्शन सी ओ एच ऋणायन। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद है कि एक लुईस अम्ल है, ऑप्शन ए एक लुईस अम्ल में एच परमाणु होना आवश्यक है यानी हाइड्रोजन। ऑप्शन बी में दिया इलेक्ट्रॉन युग्म दाता होता है, ऑप्शन सी सर्वदा प्रोटॉन दाता होता है और ऑप्शन डी इलेक्ट्रॉन युग्म ग्राही होता है। तो एक लुईस अम्ल जो होता है ना, एक इलेक्ट्रॉन युग्म ग्राही होता है। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, सोडियम साइनाइड का जलीय विलयन है। ऑप्शन ए में दिया अम्लीय, ऑप्शन बी उभयधर्मी और ऑप्शन सी क्षारीय और ऑप्शन डी दिया उदासीन। तो सोडियम साइनाइड का जो जलीय विलयन है वो आपका क्षारीय है। तो right answer option number C. उसके बाद अगला क्वेश्चन है, एन ए ओ एच एक प्रबल क्षारक है क्योंकि ऑप्शन ए में दिया है यह ओ एच ऋणायन देता है, ऑप्शन बी यह ऑक्सीकृत हो सकता है, ऑप्शन सी यह आसानी से आयनीकृत हो सकता है और ऑप्शन डी ए और सी दोनों। तो एन ए ओ एच जो प्रबल क्षारक है यह है क्योंकि ओ एच ऋणायन आयन होता है, ऋणायन देता है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस पदार्थ की प्रोटॉन बंधुता सबसे अधिक है? Option H two O, option B H two S, option C N H three और ऑप्शन डी पी एच थ्री। तो निम्न में पूछता है कि किस पदार्थ की प्रोटॉन बंधुता सबसे अधिक है? प्रोटॉन बंधुता जो सबसे अधिक है वो है आपका एन एच थ्री का। तो right answer option number C. उसके बाद अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन प्रबल लुईस अम्ल है? Option A B L three, option B B B R three, option C B C L three और ऑप्शन डी बी एफ थ्री। तो प्रबल लुईस अम्ल जो है ना ये है आपका B C L three. Right answer option number C. उसके बाद अगला क्वेश्चन, एक अम्ल की शक्ति उसकी इस प्रवृत्ति पर निर्भर करती है। ऑप्शन ए प्रोटॉन ग्रहण करने की, ऑप्शन बी प्रोटॉन दान करने की, ऑप्शन सी इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की और ऑप्शन डी इलेक्ट्रॉन त्याग करने की। तो एक अम्ल की जो शक्ति होती है ना वो प्रोटॉन दान करने की प्रवृत्ति पर निर्भर करता है। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि जल में अमोनिया गैस विलेय होकर N A four O H देती है, इस अभिक्रिया में जल व्यवहार करता है। ऑप्शन ए अम्ल का, ऑप्शन बी क्षार का, ऑप्शन सी लवण का और ऑप्शन डी संयुग्मी क्षार का। तो एन एच फोर ओ एच देती है ना, तो इस अभिक्रिया में जल का जो व्यवहार होता है वो अम्ल का होता है। Right answer option number A.
तो स्टूडेंट्स, ये था आपका Important Question BCECE plus NEET के लिए। और अभी फ़िलहाल मौसम परिवर्तन के कारण वर्तमान में बारिश हो रही है, जिसकी वजह से कल शायद टेस्ट ना हो। अगर कल टेस्ट नहीं हो पाया बीस को, बीस जून को, तो आप लोग को इक्कीस जून को अगले दिन ज़रूर होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक हमारे चैनल पर बने रहिएगा।